मुझे देम मी विजे नी लेंगे कर सम्मेक नूज लावी चाहे या विशेज पत्मी पत्रा मदे मी आप्र स्वागत करतो पवियात अच्चा सम्मेक धड़ा मोडी आइडिल इंस्टिटिट अफ बायोजी नाम देड आनी लातूर लीडर इन बायोजी फिनिक्स मल्टी स्पेशालिटी हस्फिटर अइन क्रिटिकल केर सेंटर शिवाजी नगर नांदेड नांदेड वगला शहर महानगर पाली केचा साय समीती ची चेर्मन पदाची माल फारुक अलिखानेंचे गलत पड़ली राष्ट्री कांगरेश्चे एकाता सब्तासले ने चेर्मन पदाची माल कोनाचे गलत पड़नार हाच्चे ज़दावीशी ज़ला होता पदाच्चु धालेले शमीम अब्दुला उनाहेक दा चेर्मन होनेचे सोपन पाहत होते परन्तु कांगरेश्चे सर्वसर्वाग प्रदशाद्रक्ष खाजदार अशुक्चवानियनी भारुक अलिखानेंचे नावावर्शी का मर्तब केला लगी जवड़ेश्वानेचे सर्वसर्वाने थाफश्च। आप महानगर पालिका के 27 समीति का चेर्मन पद आपको मिला है इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं मारे खासदार माजी मुख्य मंत्री अशुक्राव शुहान सहाब जन्होंने मुझे पत पर बिठाया और मुझे संदीदी काम करने की मैं उनका तह दिल से शुक्रियादा करता हूं और इसका शिरह मैं अशुक्राव साब कोई दे अभी क्या मसले है महापाली कामे की जो आपक पर कुछ क्या लगता आपको मसले क्या है हमारी की चुनातियां तो आते रहते हैं पत्पे बढ़े तो अब जो भी सामने आएगे मसले नांदर शहर के मैं उसको हल करने की कोशिश करूना और बहुत से मसले हैं हर चीज के उसमें नान वाटर सपले का है ट्रेनिच का है और पिर बुरान नगर में पहली बार पिछले दस बारा साल के बाद पहली बार वो इरे में अच्छा आउधा मिला है तो उस नगर के लिए आप क्या करना चाहते हो पिर बुरान नगर तो ऐसा इलाखा है जो जहां पर आज से दस बारा साल पहले ना कोई सुईदा थी ना ड्रेनिच की थी ना वाटर सपले की थी ना रोट्स थे वहाँ पर लेकिन आज साहब जब मुख्यमंत्री थे अशोग्राव जी चोहान साहब उस वक्त उन्होंने उसे बारा करोड रुपे निदी दी थी मुख्यमंत्री थे जा तो वहाँ पर तकरीबन काम हो चुके हैं मैं समस्ता हो ना उबर टक के वाटर सप्लाई का पूरा काम हुआ ड्रेनिज के कुछ काम बाखी है दो गली वह भी हो जाएंगे वहाँ पर ड्रेनिज का काम हुआ वाटर सप्ले वा दिवा बत्ती हुआ और बहुत भव्य रोड जो साट फिट का यह हुआ शू मंदिर से अनन काट होगे सीधा अनन नगर नया मुडार लोग वहां से शाट काट में अपना सफर जारी रख रहे हैं बहुत सी सुएदाएं देखते हैं अभी और कुछ काम बाखी है कहा जाता है कि राजकारन में जो सब्ता गलियारों में जो कोई मंगता है को पीछे पड़ता है तो उस कुछ नहीं मंगते हैं भी साहब ने विशेज ध्यान रखा मुझ पर और मुझको ये पड़ देखके बहुत लियाय किया कि नहीं मंगने वालों की भी साहब को नजर है और उस वो नजर उनकी कभी चुकती नहीं है कभी भी साहब उन पर महरवान होते और मेरे साथ भी ऐसा कुछ शुक्रिया पाहत रहा समयक न्यूज लाइव बातमी पानिया साथी यूटूब पर सब्क्राइब करा